इस लेक्चर के अंदर हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं which is related to type one error या type two error. Type one error क्या होती है? वो होती है कि अगर किसी चीज़ को आप फॉल्स पॉजिटिव दे दें, से फॉर एग्जांपल किसी को कोविड नाइन्टीन नहीं है लेकिन एक किट जो है वो कह रही है कि आपको कोविड नाइन्टीन है, तो इसको बोलेंगे फॉल्स पॉजिटिव, यानी कि पॉजिटिव नहीं था लेकिन फॉल्सली हमने उसको पॉजिटिव कह दिया। दूसरी साइड पे आती है type two error. Type two error क्या होती है? फॉल्स नेगेटिव, यानी कि एक बंदे का पॉसिबल ही नहीं है किसी चीज़ में नेगेटिव होना, लेकिन वो उसे शो कर रही है कि आपको तो कोई मसला ही नहीं है, घर जाओ, चलो फिरो, खेलो, तो उसको बोलते हैं टाइप टू एरर। लेकिन इसको और भी डिटेल में मैं आपको समझाता हूं, बिकॉज ये कॉन्सेप्ट अगर आपको अब क्लियर हो जाता है फ्यूचर के अंदर आपके लिए बहुत अच्छी आसानी पैदा हो जाएगी। लें जनाब, टाइप वन एरर और टाइप टू एरर को हम देखते हैं और data scientist इसको कैसे समझते हैं हम वो भी देखेंगे। सो टाइप वन एरर को कुछ इस तरीके से लिखा जाता है, टाइप वन एरर। और ये वाली एरर कौन सी एरर होती है जब आप बात कर रहे होते हैं किसी चीज़ का पॉजिटिव करने का या नेगेटिव करने का, यानी कि ये वो वाली चीज़ों के अंदर आप यूज़ करेंगे जब आपके पास दो किस्म के डेटा सेट्स प्रिडिक्शन में हो, यानी कि ऑन ऑफ वाला जैसे मैंने आपको बताया था, मेल फीमेल वाला जैसे बताया था, पॉजिटिव और नेगेटिव वाला है, ट्रू एंड फॉल्स वाला, इस तरह के डेटा सेट के लिए। ये इसको बोलते ही हम ये हैं कि फॉल्स पॉजिटिव। टाइप वन एरर क्या है? फॉल्स पॉजिटिव, यानी कि एक चीज़ पॉजिटिव नहीं है उसको फॉल्स पॉजिटिव कर देना, ठीक है। आप ये कह सकते हैं कि एक ये वाली एक मेडिसिन है, इसको मैं ऐसे एक डब्बा सा बना लेता हूँ, ये एक टैबलेट है, ये वाली टैबलेट खा लो, ठीक है, आपका पेट दर्द ठीक हो जाएगा। पेट दर्द मैं जानबूझ के रोमन के अंदर लिख रहा हूँ क्योंकि हमारे पास अदर कंट्री से भी लोग होते हैं जिनको उर्दू नहीं लिखी हुई समझ आती, तो इस वजह से। सो ये टैबलेट खाने से पेट दर्द आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ऑन दी अदर साइड हम इस एक मेडिसिन को कह रहे हैं इफेक्टिव, लेकिन हमें पता है ये इफेक्टिव नहीं है। ये वही हाल है जो बाबे नहीं कह देते होते ਵੀ ਪੁੱਤ ਫਲਾਂ ਜਾ ਫਲਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੂੰ ਦੋ ਸਿੱਕੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਦਰਖਤ ਨਾਲ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਆਣੇ ਨੇ, ਤੇਰੇ ਸਾਰੇ ਕੇ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਲਾਵਾਂ ਟਲ ਜਾਣਗੀਆਂ। या अक्सर औकात जो पाकिस्तान के अंदर बड़ा सीन चल रहा होता है कि आपने दरख्त के ऊपर जाना है और सबसे ऊपर एक अच्छा खासा जो है फलां, अ, एक चिड़िया को लटका के आना, या ये जो एक डॉल है इसके अंदर सुइयां चुभो के लटका के आना है, इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा। सो बेसिकली वो क्या चल रहा है, वो फॉल्स पॉजिटिव आपको दे रहे हैं, वो आपको बता रहे हैं कि ये हो जाएगा इससे, लेकिन वो नहीं होता। अब इसकी एग्जाम्पल अगर आप और भी देखें कि अक्सर औकात आपके पास ढोंगी और डिफरेंट किस्म के लोग होते हैं जो आपको उम्मीदें देते हैं, but on the other side वो झूठी तसल्लियाँ होती हैं, ठीक है। जैसे डबल शाह, पैसे जमा कराओ डबल ले जाओ, वो फॉल्स पॉजिटिव था, आपको भी लगता था कि हो जाएंगे, but on the other side वो नहीं होता। सेकंड इसकी एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूँ।
आग लगी हो तो आपके पास एक अलार्म बजता है, ठीक है, लेकिन अगर अलार्म ऑफ हो जाए कि आग बुझ गई है लेकिन आग जल रही हो, ये भी एक फॉल्स पॉजिटिव है, ठीक है। यानी कि आपको उम्मीद मिल गई है कि आग बुझ गई है, but on the other side आग अभी भी जल रही है। This is also a false positive. अब चलते हैं हम टाइप टू एरर की तरफ। लेकिन टाइप वन में क्या हमने देखा, फॉल्स पॉजिटिव, ऐसी चीज़ें जो होती नहीं है लेकिन हम उन्हें पॉजिटिव कह रहे होते हैं। सेकंड हमारे पास टाइप टू एरर जो है, ये भी एक किस्म की एरर है, type two error. This type two error is also important. क्यों? क्योंकि ये आपको फॉल्स नेगेटिव देती है, फॉल्स नेगेटिव, यानी कि ऐसी एरर जो आपको फॉल्स नेगेटिव दे। हैपन्स कब ये होता है? सिंपल इज दैट एक बंदा कोविड नाइन्टीन लेके बैठा हुआ है, कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव है, ठीक है, लेकिन एक किट है, ये जो किट है ये इसको एनालाइज करके कहती है कोई मसला ही नहीं है, जाओ खेलो, ठीक है। ये जो चीज़ है ये बेसिकली आपकी फॉल्स नेगेटिव है, यानी कि एक पॉजिटिव को नेगेटिव बोलना, ठीक है, फॉल्स नेगेटिव है, ठीक है। और ये वाला जो काम है ये आपको बहुत मसलों का इशू बना सकता है। सिर्फ फॉर एग्जांपल एक बंदा कोविड नाइन्टीन है, आपकी किट कहती है कि नहीं है आपको कोविड नाइन्टीन, तो वो बंदा दूसरों को इन्फेक्ट करेगा। इस वजह से ये दोनों एरर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक बंदा जिसको कोविड नहीं है और उसको अगर आप कह देते हैं आपको कोविड है, तो ये होगा आपका false positive, type one error, ठीक है, ये भी एक नुकसानदेह चीज़ है। और ये है आपकी टाइप टू एरर, ये भी एक नुकसानदेह चीज़ है। अब यहाँ पे एक आपको मैं और एग्जाम्पल दूंगा which is very crucial to understand, और ये हमारे, अ, डिफरेंट किस्म के साइंटिस्ट जो हैं ये इस तरह के काम अपनी रिसर्च के अंदर भी करते हैं, और आपको इस एरर को देख के ही समझ लग जाएगा कि वाकई में ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत गंभीरता की तरफ जा रही है। Let's see, type one error and type two error आपको यहाँ पे क्लियरली समझ आ जाएगा, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, डॉक्टर साहब यहाँ पे टाइप वन एरर के बेस पे कह रहे हैं कि आप जो अब प्रेग्नेंट हो, वो बंदा है वो तो प्रेग्नेंट हो ही नहीं सकता ना, ठीक है। सो ये एक फॉल्स पॉजिटिव है, और मेडिकल साइंस के अंदर ये एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा हिट है कि एक बंदे को कोई मसला है ही नहीं है, पॉसिबिलिटी नहीं है उसके उसकी तरफ जाने की, यानी कि उस डिजीज़ की तरफ या उस तरह के क्लिनिकल ट्रायल की तरफ, तो आप क्यों भेज रहे हैं। दूसरी तरफ है टाइप टू एरर, ये आपका फॉल्स नेगेटिव है, यानी कि एक बंदी सच में प्रेग्नेंट है और उसे बोला जा रहा है कि आप प्रेग्नेंट नहीं हो, ठीक है। सो ये आपका फॉल्स नेगेटिव है। और ये, ये वाली जो एग्जाम्पल है ये इस वक्त data science की दुनिया के अंदर बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एग्जाम्पल मानी जाती है। रीज़न ये है कि इससे आपको और भी अच्छे तरीके से type one error and type two errors जो हैं वो समझ आ जाती हैं। अब अगर आपको इस चीज़ की समझ आ गई है then you can actually link this thing with the cancer diseases, या आपके पास किसी किस्म का भी डेटा आ जाता है तो आप उसको डील कर सकते हैं। एक मैं मिसाल आपको देता हूँ।
आप क्रिकेट के डेटा को एनालाइज कर रहे हैं, ठीक है, क्रिकेट के डेटा को एनालाइज करते वक्त आपके सामने से फॉर एग्जांपल हारिस रऊफ बॉल करवा रहा है, बॉलिंग करवाते करवाते आप कहते हैं कि हारिस रऊफ ने छः बॉलों में छः आउट कर दे, ये क्या है? फॉल्स पॉजिटिव, मतलब हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है, ऊपर से हारिस रऊफ के थ्रू पॉसिबल है ही नहीं, ख़त्म, नहीं हो सकता। ऑन दी अदर साइड आप ये कहें कि बाबर आजम जो है वो बॉलिंग करवाने लग गया, हाउ इज़ इट पॉसिबल? ये आपके पास टोटली जो है वो फॉल्स नेगेटिव हो जाएगा। So these kind of things matters a lot, और इन चीज़ों को समझने के लिए आपको अच्छे तरीके से सारे के सारे एनालिसिस करने पड़ते हैं। अब आपने देखा कि एरर्स जो हैं, छोटी-छोटी एरर्स आपको दुनिया के अंदर बड़े-बड़े इम्पैक्ट रखती हैं। से फॉर एग्जांपल अगर किसी बंदे को कोविड नाइन्टीन नहीं है, आप उसको कह देते हैं कि कोविड नाइन्टीन, वो बेचारा तो टेंशन च ही गया है ना, और जिसको कोविड नाइन्टीन है आप उसको खुशी देने की बजाय कह देते हैं नहीं है तुम्हें, तो वो भी बेचारा मसला करेगा, क्यों उसकी सारी फैमिली को कोविड नाइन्टीन हो जाना। सो इस वजह से जब भी आप डेटा को एनालाइज करें, don't do these kind of errors. जो टाइप वन एरर है या type ii error है, ये आपकी data science की डोमेन के अंदर एफिशिएंसी को ये दो किस्म के एरर्स जो हैं वो शो करती हैं, ठीक है। और बेस्ट डिसीजन मेकिंग इससे होती है। और साइंटिस्ट को क्यों केयर करनी चाहिए इन चीज़ों की, मैं आपको वो बस फाइनल थॉट देता हूँ कि why do we need to care about these two kind of errors, या किसी भी किस्म की एरर्स को क्यों हमें अच्छे से देखना चाहिए। सो data science के अंदर, data science के अंदर आपके पास जितनी भी एरर्स हैं वो बड़ी मैटर करती हैं। क्यों? अगर आपको गलतियों का पता नहीं होगा तो दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है, दिल कैसे सेट करेंगे ना, वही चीज़ है। सो क्यों एक data scientist को केयर करनी चाहिए इस तरह की एरर्स की? लेट्स सी। पहला, पहली बात, पहली बात यह है कि जनाबे वाला better decision making, better decision making, ठीक है, यानी कि आप एक बिजनेस आपकी डिसीजन मेकिंग पे चल रहा है, आपके डेटा की बेस पे चल रहा है, एक्यूरेट एंड रिलायबल अगर आप डेटा, डेटा को लेके आएंगे और उससे अच्छे से उस डेटा को आगे प्रेडिक्शन में भी प्रॉब्लम कोई नहीं होगी, तो आपकी बेस्ट डिसीजन मेकिंग या बेटर डिसीजन मेकिंग होगी। सेकंड, आपका मशीन लर्निंग या AI के मॉडल्स जो हैं वो अच्छे चलेंगे। नंबर थ्री इज आप रिस्क मैनेजमेंट और रिस्क एसोसिएटेड फॉल्स पॉजिटिव और नेगेटिव को अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। Better understanding of risk management. इसकी मिसाल मैं आपको देता हूं, आपको समझ आ जाएगी। मैं आपको मिसाल देता हूं, कोविड नाइन्टीन हुआ है, फॉर एग्जांपल एक, एक सिटी के अंदर हो गया, पूरे का पूरा सिटी से फॉर एग्जांपल लंदन के अंदर कोविड नाइन्टीन हो गया, लेकिन लंदन गवर्नमेंट ने कुछ ऐसी किट्स मंगाई जिनके फॉल्स पॉजिटिव बहुत ज़्यादा आ रहे थे और फॉल्स नेगेटिव भी बहुत ज़्यादा आ रहे थे। तो वो टेस्ट की बेस पे अपना डेटाबेस मेंटेन कर रहे हैं कि हमारी पॉपुलेशन में सिर्फ सौ केसेस हैं, but on the other side पूरे के पूरे सिटी में कोविड फैल गया हुआ है। I am just giving an example.
तो ये रिस्क मैनेजमेंट और रिस्क असेसमेंट के लिए फॉल्स पॉजिटिव और फॉल्स नेगेटिव बड़ी ज़्यादा अहमियत रखते हैं। अब खुद अंदाज़ा लगाएं, अगर दुनिया में पता ही नहीं होता कि कोविड नाइन्टीन के इतने केस हैं तो क्यों दुनिया बिलियंस ऑफ डॉलर्स या यूरोज या पाउंड्स खर्च करती ऑन कोविड नाइन्टीन स्टडीज़। तो रिस्क मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। Number four is ethical implementation. Ethical implementation, ethical implementation क्या है? मेडिसिन के अंदर, फाइनेंस के अंदर या डिफरेंट ऐसे फील्ड्स के अंदर जिसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा है, पॉलिसी मेकिंग भी आप कर सकते हैं, वहाँ पे फॉल्स पॉजिटिव जानलेवा साबित हो सकता है। वहाँ पे फॉल्स पॉजिटिव एक स्टॉक एक्सचेंज को गिराने का, अ, जो है वो मेन किरदार अदा कर सकता है। वहाँ पे फॉल्स नेगेटिव जो है वो बहुत बड़ी परेशानी का सबब बन सकता है, ठीक है। और इन चीज़ों को समझने के लिए आपको डेटा से डील करना आना चाहिए। अब अगर एक डॉक्टर ही गलत दवाई लिख देगा, अगला बंदा जान से जाएगा, उसकी तरफ से वो फॉल्स पॉजिटिव होगा। यानी कि वो ऐसे पेट पे हाथ रख के कह दे कि नहीं भाई इस बंदे को, अ, से फॉर एग्जांपल अल्लाह माफ़ करे कि जी पित्ते का मसला है, उस बेचारे को वैसे कब्ज़ हुई हो, तो प्रॉब्लम कहाँ पे है? डॉक्टर की अंडरस्टैंडिंग में, या डॉक्टर जिसको वो फॉल्स नेगेटिव था उसको फॉल्स पॉजिटिव कर रहा है, यानी कि वो बंदा नेगेटिव था लेकिन उसे फॉल्स पॉजिटिव करके उसको पित्ते की दवाई दी जा रहा है। और पाकिस्तान में अक्सर औकात होता ही है, टेस्ट के बगैर ही दवाइयाँ लिख के दी जाती हैं, जिससे क्या होता है दुनिया में और तरीका चल रहा होता है, एनालिसिस करे, डायग्नोसिस करे और फिर दवाइयाँ दें। पाकिस्तान में ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਪਿੱਤੇ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਫਲਾਨੀ ਦਵਾਈ ਖਾ, ਆਰਾਮ ਆ ਗਿਆ ਠੀਕ, नहीं आया तो अगला बंदा आ गया। आजकल ऑगमेंटन जो है वो बड़ी मशहूर हुई है। हमारी खोपरा कैंडी आपको भी पता, सिर दर्द है पैनाडोल, बुखार चढ़ गया पैनाडोल, ਨਾਲ ਦੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਸਿਰ 'ਚ ਦਰਦ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪੈਨਾਡੋਲ ਖਾ ਲਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ। So these kind of false positive and negatives can actually occur in many cases. मैं जितनी एग्जाम्पल दूं उतनी कम है। अब आपने चैट के अंदर बताना है कि आपको कौन सी ऐसी एग्जाम्पल याद है जो ज़िंदगी में फॉल्स पॉजिटिव हुई थी और कौन सी एग्जाम्पल याद है जो ज़िंदगी में फॉल्स नेगेटिव हुई थी। ठीक हो गया। लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो यार वीडियो को, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो।